ऐसा कहते हैं कि आसमान का कोई सरहद नहीं होता, उस पर कोई बंदिश नहीं होती। पर हाँ, ये भी कहा जा सकता है कि बदलते वक्त के साथ साथ कुछ नियम भी बदलने लगे हैं। दरअसल दुनिया में कुछ ऐसी जगहें हैं जहाँ पर आसमान पर भी रोक है। मतलब ये कि आप वहाँ प्लेन्स नहीं उड़ा सकते। सिंपल लैंग्वेज में कहा जाए तो वहाँ पर no fly zone है। वैसे अगर दुनिया में कुछ नियम बनाए जाते हैं तो उसके पीछे कोई ना कोई वजह होती है, कभी रिलीजन, कभी सिक्योरिटी या और भी बहुत सारे beliefs, and we totally understand that. आज की वीडियो में हम आपको ऐसे ही पाँच जगहों के बारे में बताएँगे जहां आप प्लेन्स नहीं उड़ा सकते। हेलो नमस्ते, आप देख रहे हैं ABP live podcast and this is Ankita with you. जब से दुनिया में प्लेन्स आए हैं तब से ट्रैवलिंग काफी आसान हो गई है, पर आज भी कुछ जगहों पर पहुंचने के लिए आपको थोड़ी मुश्किल उठानी पड़ेगी। चलिए आपको आज ऐसे ही कुछ जगहों के बारे में बताते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उस जगह की जो इस लिस्ट में नंबर पाँच पर है, and that is Disney park. California के disneyland और फ्लोरिडा के वॉल्ट डिज्नी वर्ल्ड के तीस हजार फीट के ऊपर से कोई भी प्लेन आप नहीं उड़ा सकते हैं। अमेरिका की सरकार ने इसे नो फ्लाइंग जोन घोषित किया है। दरअसल नौ ग्यारह की आतंकी हमले के बाद अमेरिका की सरकार ऐसी हर जगह पर सख्त निगरानी रखती है जहां पब्लिक गैदरिंग्स ज्यादा होती हैं। disneyland और वॉल्ट डिज्नी वर्ल्ड के ऊपर प्लेन उड़ाने पर सरकार ने दो हज़ार तीन में बैन लगाया था। बढ़ते हैं आगे और जानते हैं कि इस लिस्ट में नंबर चार पर कौन सी जगह है। हम बात कर रहे हैं तिब्बत की। तिब्बत को दुनिया की सबसे ऊंची जगहों में से गिना जाता है। यहाँ की एवरेज ऊंचाई लगभग सोलह हज़ार फीट है। इसके ऊपर से भी आप प्लेन नहीं उड़ा सकते। हालांकि कुछ कमर्शियल फ्लाइटों की इजाज़त है यहाँ पर, पर वो भी यहाँ से काफ़ी ऊंचाई से उड़ान भर सकती है। इस जगह को नो फ्लाइंग जोन में घोषित करने के पीछे जो वजह है वो ये है कि यहाँ मौजूद ऊंची-ऊंची पहाड़ियाँ बीच में आ सकती हैं। चलिए जी, अब तक तो हम वैसे मोस्टली किसी स्पेसिफिक जगह या किसी फेमस जगह की बात कर रहे थे, पर अगले फैक्ट में यानी फैक्ट नंबर थ्री में हम आपको वर्ल्ड के एक ऐसे फेमस इंसान के घर के बारे में बताएंगे जहां आप प्लेन्स लेकर नहीं जा सकते। We are talking about the legendary footballer Messi. Messi के घर के बाहर भी आप प्लेन्स नहीं उड़ा सकते। लियोनेल मेसी दुनिया के एकमात्र प्लेयर हैं जिनके घर के ऊपर से प्लेन उड़ाना सख्त मना है, यानी मेसी का घर नो फ्लाइंग जोन में आता है। दरअसल मेसी जिस बार्सिलोना के इलाके में रहते हैं वो एनवायरनमेंट के लिहाज से काफी खास है। इसके अलावा मेसी की सिक्योरिटी और उनकी लोकप्रियता की वजह से भी वहां पे सरकार ने ये बैन लगाने का फैसला किया है। Now it's time to talk about the place at number two and it is Mecca. इस्लाम को मानने वाले लोगों के लिए मक्का एक बहुत ही सैक्रेड जगह है। यहाँ हर साल भारी नंबर्स में लोग पहुंचते हैं। इस जगह को इतना खास होने की वजह से ही सऊदी अरब सरकार ने मक्का को नो फ्लाइंग जोन में घोषित किया हुआ है, यानी आप इस जगह के ऊपर से प्लेन नहीं उड़ा सकते। वक्त है वीडियो को एंड करने का, and we will end the video with place at number one and it is Machu Picchu.
ये दुनिया के कुछ खास जगहों में से एक है। इस जगह पर ऐसे ऐसे जीव और पौधे पाए जाते हैं जो धरती पर और कहीं नहीं पाए जाते। कहा जाता है कि इस जगह के इकोसिस्टम को बचाने के लिए इसके ऊपर से प्लेन उड़ाने पर पाबंदी है, यानी ये जगह भी नो फ्लाइंग जोन में शामिल है। वैसे अपने यहाँ भी एक जगह है जहाँ पर कोई प्लेन्स नहीं जाते। हमारे यहाँ का ये जगह सेवन वंडर्स में से एक है and it is the Taj Mahal. Taj Mahal का नाम भी उन जगहों के लिस्ट में शामिल है जिनके ऊपर से आप प्लेन नहीं उड़ा सकते। दुनिया के सात अजूबों में शामिल ताजमहल को उन्नीस सौ तिरासी में वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया गया था। हालांकि इस एरिया को नो फ्लाइंग जोन में साल 2006 में घोषित कर दिया गया था। तो ये थी कुछ ऐसी जगहें जहां प्लेन्स भी नहीं जा सकते। इट मीन्स ये थे कुछ नो फ्लाइंग जोन्स। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे कल only on ABP Live podcast. This is Ankita with you, have a great day.